हेलो एवरीवन, आज है 18 मई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IREDA के बारे में। एक सौ पचहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, एक महीने में आठ परसेंट की तेज़ी है। इस बीच एक बड़ी तेज़ी भी देखी हमने, एक सौ अस्सी रुपये से भी ऊपर शेयर निकला, लेकिन बाद में बड़े करेक्शन से भी गुजरा। दोबारा कोशिश कर रहा है, अटेम्प्ट कर रहा है वहीं एक सौ अस्सी रुपये, एक सौ पचासी रुपये पर जाने की, लेकिन अगेन मैं कह दूँ वहाँ पर एक रेजिस्टेंस बैठा ज़रूर है। बात करेंगे इस वीडियो में इस कंपनी के बारे में और ब्रोकरेज हाउस की क्या कमेंट्री, एक्सपर्ट की यहाँ पर क्या कमेंट्री है। देखिए वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो एक सौ पचहत्तर रुपये का शेयर है, आठ परसेंट की तेज़ी एक महीने में, और एक साल में देखो तो पैसा तो खूब बना कर दिया। हालांकि एक साल पुरानी लिस्टिंग भी नहीं है इसकी, पिछले साल नवंबर में ये लिस्ट हुआ था और इसका जो आईपीओ प्राइस था वो बत्तीस रुपये का था। पचास रुपये पर खुला था, साठ रुपये पर end of the day close हुआ था। फिर चार पाँच दिन वो पैंसठ रुपये के आसपास रहा, फिर जैसा भागा सीधा पैसा डबल कर दिया, फिर फिर गिरावट के साथ कुछ टाइम वहीं पर रहा, फिर वापस पैसा डबल कर दिया, फिर वापस बड़ा करेक्शन भी दिखाया था, काफ़ी बड़ा करेक्शन था ये। ये तकरीबन दो सौ दस रुपये से गिर कर आया था एक सौ पच्चीस पे, लेकिन फिर से तेज़ी दिखाने की कोशिश करी है और कहीं ना कहीं एक शॉर्ट टर्म रेजिस्टेंस यहाँ पर एक सौ, एक सौ, एक सौ अस्सी, एक सौ पचासी रुपये के आसपास देखने को मिल रहा है और वो लेवल इंपॉर्टेंट है। अगर वो ब्रीच कर जाता है तो दो तो दो सौ का लेवल देखने को मिलेगा, लेकिन अगर नहीं ब्रीच कर पाएगा तो वापस वही एक सौ साठ रुपये का लेवल देखने के लिए भी जा सकता है। फंडामेंटली देखा जाए तो कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए बुरी नहीं है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए वैल्यूएशन के हिसाब से मुझे ये महंगी लगती है। तो यहाँ पर रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है। यहाँ पर अगर बात करी जाए इस कंपनी में वॉल्यूम्स को लेकर तो आज सैटरडे है, लेकिन फिर भी बाज़ार खुला हुआ है। तकरीबन सैंतालीस लाख के आसपास के शेयर यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए हैं। इसका जो ऑल टाइम हाई है वो दो सौ पंद्रह रुपये का है, लो पचास रुपये का है, जिस प्राइस पे इसकी लिस्टिंग हुई थी। मार्केट कैप इसका सैंतालीस हज़ार करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। कंपनी देखो रिन्यूएबल एनर्जी में जो कंपनियां हैं उसको लोन देने का काम करती है और आने वाले टाइम में इस सेक्टर में बहुत सारी कंपनियां आएगी और बहुत सारी कंपनीज को ये लोन भी देंगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इनके जो लोन है वो सिक्योर्ड है, नहीं। अगर आप इसके कंप्यूटर I R F C से कंपेयर करते हो तो I R F C railway को लोन देती है जिसके लोन सिक्योर्ड होते हैं, इसके लोन सिक्योर्ड नहीं होते, डिफॉल्ट के भी चांसेस रहेंगे फ्यूचर में। और जहां तक according to money control user देखें तो हंड्रेड परसेंट लोग कह रहे खरीदारी करो। अगर डिविडेंड की बात करी जाए तो अभी इसकी लिस्टिंग रिसेंट है तो कोई डिविडेंड अनाउंस नहीं हुआ है, लेकिन मुझे लगता है कि इस साल के एंड में डेफिनेटली ये डिविडेंड पे ज़रूर करेगा, क्योंकि क्योंकि कंपनी जो है वो प्रॉफिटेबल है और जो सरकारी कंपनी प्रॉफिटेबल होती है वो भाई सब डिविडेंड पे ज़रूर करती है। यहाँ पर आप रेवेन्यू देखो तो लगातार इंक्रीज़ वाले हैं, अगर आप प्रॉफिट भी देखोगे तो वो भी लगातार इंक्रीज़ वाले हैं, हालांकि ये एनुअल प्रॉफिट है, ठीक है। और इनके क्वार्टरली नंबर्स जो हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं इस बार के, क्योंकि लास्ट टाइम के नंबर जो थे वो अच्छे थे। तो यहाँ पर इस बार के नंबर इंपॉर्टेंट है कि भाई साहब कैसे नंबर्स आते हैं।
कंपनी की वेबसाइट और नतीजे के।
यहाँ पर साइट पर अगर आप जाओगे तो भाई साहब इनका लोन पोर्टफोलियो देखोगे तो काफ़ी बड़ा है। ज़्यादातर जो लोन इन्होंने दिया है अपने पोर्टफोलियो में वो सोलर एनर्जी वाली कंपनीज़ में है, तकरीबन सत्ताईस परसेंट, विंड एनर्जी में तकरीबन बीस परसेंट के आसपास का है, Loan facilities to state utilities वो तकरीबन 22 परसेंट का है। स्मॉल हाइड्रो यहाँ पर 12 परसेंट का देखने को मिल रहा है। बायोगैस मास जो है वो तकरीबन 7 परसेंट के आसपास का है। तो company definitely short term loans भी वगैरह देती है, स्मॉल हाइड्रो लोन्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, सोलार, विंड और तरीके के लोन्स जो है वो यहाँ पर कंपनी दे रही है और उन्हीं को दे रही है जो रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर्स में काम करते हैं, वहीं पर है ये। अभी हाल फिलहाल में अगर आप देखोगे तो C N B C T V eighteen में एक्सपर्ट की जो राय थी उनका ये कहना है, जो कि मार्केट एक्सपर्ट है राजेश सातपुते, उन्होंने ये कहा है कि IREDA का शेयर में बने रहने की सलाह दी थी उन्होंने। और उन्होंने ये भी कहा है कि जैसे ही वन हंड्रेड एटी थ्री रुपीज़ का प्राइस अगर ये तोड़ता है तो 200 पे जा सकता है, क्योंकि जाहिर सी बात है एक सौ अस्सी, एक सौ पचासी का जो रेंज है कहीं ना कहीं वो रेजिस्टेंस वाला है। अगर उसको ब्रेक करेगा तो 200 के लेवल है, लेकिन 200 पर वापस एक, एक रेजिस्टेंस बैठा है 200 से 210 वाला, और वो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, वहाँ से तो गिराएगा ही गिराएगा इसको। और उन्होंने ये भी कहा कि रेंज काफ़ी क्लियर है, अगर, अगर 160 के नीचे जाता नहीं है तो ये 185 से 190 रुपये के आसपास रेजिस्टेंस भी उनको देखने को मिल रहा है, ये उनका कहना है। हालांकि उनका ये भी कहना है कि वैसे एक सौ, एक सौ सत-, एक सौ साठ रुपये का स्टॉप लॉस लगाने की सलाह भी उन्होंने दी हुई है, क्योंकि जाहिर सी बात है 160 रुपये का भी जो लेवल है, अगर आप चार्ट को देखते हो तो वो भी एक सपोर्ट वाला लेवल है। अगर वो ब्रीच करता है तो एक मेजर सपोर्ट ब्रेक होता है, फिर उसके बाद सीधा फॉल आएगा 125 पे, अगर 160 रुपये का लेवल ये तोड़ता है तो ठीक है। कंपनी की अगर आप वैल्यूएशन की बात करो तो भाई साहब सस्ता पहली चीज़ नहीं है, 37 का पी है इसका, सेक्टर पी 16-17 के करीब का है, कोई भी एनालिस्ट खरीदारी की बात नहीं कर रहा है। आईआरएफसी जिसके लोन सिक्योर्ड होते हैं उसका पी 34 का है, तो ये उससे महंगे पी पर ये ट्रेड कर रहा है। और आईआरएफसी ने 10% की तेज़ी दिखाई है कल, ठीक है, कल सॉरी 8% की तेज़ी है, आज भी तेज़ी आईआरएफसी में देखने को मिल रही है। तो रिसेंट तेज़ी जो आई है आईआरएफसी की, उसके चलते पी थोड़ा हाई हो चुका है। लेकिन कंपनी अगर आप देखोगे तो इन दोनों के मुकाबले मुझे आईआरएफसी ज़्यादा पसंद आता है, स्पेसिफिकली वैल्यूएशन के हिसाब से। और जहाँ तक बात करें इनके फाइनेंशियल्स की, तो फाइनेंशियल्स में इनके जो मार्च क्वार्टर के नंबर आए थे उसमें तकरीबन 335 करोड़ के आसपास का इनका प्रॉफिट था और तकरीबन 1390 करोड़ के आसपास के रेवेन्यू थे। अगेन मैं कह दूँ ये जो मार्च के नंबर्स हैं इनके, वो अगर आप देखोगे ध्यान से तो रेवेन्यू में बड़ा जंप आया ज़रूर है, लेकिन प्रॉफिट में उतना बड़ा जंप नहीं आया। और जून के नंबर इंपॉर्टेंट क्यों हो जाते थे, जैसे कि मैंने कहा कि जून के जब नंबर्स आएंगे तो पता चल पाएगा कि भाई साहब कंपनी लगातार कितना ग्रोथ कर रही है। क्योंकि पिछले कुछ टाइम में अगर आप देख रहे हो तो डेफिनेटली, अ, कई सारे लोन डिसबर्समेंट जो है वो इस कंपनी के लगातार बढ़ रहे हैं। तो लोन डिसबर्समेंट के हिसाब से कंपनी का ग्रोथ भी यहाँ पर देखना रहेगा। और डिविडेंड मुझे, मुझे लगता है कि शायद हो सकता है कि जून क्वार्टर के जब नंबर आएंगे तो साथ साथ डिविडेंड भी अनाउंस हो सकता है जून या सितंबर में, क्योंकि कंपनी जो है वो क्वार्टरली 300 करोड़ का तो प्रॉफिट कर ही रही है और जो सरकारी कंपनी प्रॉफिट करती है वो डिविडेंड ज़रूर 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 पे करती है ये।
और जैसे कि लास्ट क्वार्टर के नंबर थे वो रेवेन्यू वाइज अच्छे थे, लेकिन प्रॉफिट वाइज उतने अच्छे नहीं थे। रीज़न सिंपल सा है कि वो वो ग्रोथ नहीं थी क्वार्टर ऑन क्वार्टर। जिस तरीके से रेवेन्यू में ग्रोथ आई वैसी वाली ग्रोथ प्रॉफिट में नहीं थी। और जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में हम देखें तो प्रमोटर के पास पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पर इंस्टीट्यूशनल्स लगातार बेच रहा है मार्च तक। अभी जून में थोड़ी बहुत तेज़ी आई है, स्टेबिलिटी आई है, ये देखना रहेगा कि इंस्टीट्यूशंस ने खरीदारी कर रहे हैं कि क्या कर रहे हैं, वो देखना रहेगा यहाँ पे, क्योंकि एक सौ पच्चीस रुपये पर जाने के बाद एक बाइंग आई जो कि अब इसको एक सौ पचहत्तर, एक सौ अस्सी पे लेकर जा रही है। तो ये देखना रहेगा कि इंस्टीट्यूशंस की तरफ से बाइंग आ रहा है या फिर भाई साहब जो आ रहा है वो किसी और की तरफ से आ रहा है, रिटेल की तरफ से आ रहा है, वो देखना इंटरेस्टिंग होगा। क्योंकि इंस्टीट्यूशन तो बेच रहा था अब तक, लिस्टिंग से लेकर अब तक खूब बेचा उन्होंने और ख़रीदारी करी है जो रिटेल और अदर्स ने करी है। जो म्यूचुअल फंड पहले 3.94% पे थे वो 0.53 पर आ गए, जो डोमेस्टिक 4.59 पे थे वो बेच बेच के 0.42 पर आ गए, जो एफ आईज पहले यहाँ पर 3.95% पे थे वो बेच बेच के 1.36% पर आ गए। तो सारा माल चिपकाया गया यहाँ पर इंस्टीट्यूशंस का रिटेल और अदर पार्टीज़ को। 19.34% रिटेल इन्वेस्टर के पास है, 3.35% अदर पार्टीज़ के पास है, जो कि देखा जाए तो भाई साहब गेम हो रहा है इनके साथ। अब यहाँ से अगर तेज़ी आती है तो अच्छी बात है, रिटेल का पैसा बनेगा, लेकिन अगर नहीं आती है, मेजर सपोर्ट ब्रेकडाउन्स आते हैं तो भाई साहब पैसा डूबने के चांसेस भी है यहाँ पर। डूबेगा नहीं मतलब कुछ टाइम के लिए, ठीक है, कुछ टाइम के लिए यहाँ पर दिक्कतें आ सकती है। और जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि कंपनी मुझे पसंद है, लेकिन मैं वैल्यूएशन इसका मुझे जस्टिफाइड नहीं लग रहा है। मुझे लगता है कि महंगे वैल्यूएशन के ऊपर ये बैठा हुआ है। एक सौ पचहत्तर रुपये का लेवल मुझे उतना ज़्यादा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो अगर मैं देखूँ तो उतना फेवरेबल मुझे ये नहीं लग रहा है, क्योंकि यहाँ से थोड़ा ही ऊपर एक रजिस्टेंस एक सौ अस्सी, एक सौ पचासी रुपये का, और जब तक वो मेजरली ब्रेकडाउन नहीं होता है तब तक दिक्कत यहाँ पर होती नज़र आ सकती है। तो मैं अगेन कहूँगा कि यहाँ से अगर एक सौ अस्सी, एक सौ पचासी की रेंज में जाएगा तो वहाँ से एक प्रॉफिट टेकिंग के मौके बनेंगे, ना कि खरीदारी के। तो उसके बारे में ध्यान रखिएगा। और अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और IREDA के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.